पंडित बच्छराज व्यास चौक स्थित राम भंडार के संचालक गुप्ता परिवार की ओर से श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन किया गया था। देवी चित्रलेखा के श्रीमुख से श्रीमद् भागवत कथा का लाभ भक्तों ने लिया। आपको बता दें कि जिसका कल समापन हुआ है, इस दौरान हमारी संवाददाता क्षितिजा देशमुख ने खास बातचीत की है। आइए डालते हैं उनके बातचीत के कुछ अंश।
आयत खंडाव छान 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 आवडती बेलाचं पान पान।
नमस्कार दर्शकों, आज हमारे साथ है श्रीमद् भागवतकार चित्रलेखा देवी चित्रलेखा जी। आज वो nagpur में आई हैं, उनका भागवत यहाँ शुरू है। हम उनसे जानेंगे कि आ, वो क्या पहली बार nagpur भागवत की है, क्योंकि इनके यूट्यूब पर बहुत फॉलोअर्स हैं, इनका जो भागवत है यंगस्टर्स भी इनके काफ़ी फॉलोअर्स हैं, इनका भागवत सुनते हैं। आ, क्या बताना चाहोगे आप?
जी, nagpur मेरा भागवत दूसरी बार यहाँ पर हो रही है। इससे पहले छतरपुर फार्म्स में कथा हुई थी बिफोर कोविड। उसके बाद दो तीन साल तक यहाँ पर कथा नहीं हुई और लगातार सात दिन से यहाँ कथा चल रही है। nagpur में स्वतः ही सब भक्ति है, लोगों में बहुत भक्ति है, तो यहाँ श्रीमद् भागवत कथा करके बहुत आनंद लगता है, अच्छा लगता है कि अच्छे श्रोता आते हैं तो सुनाने में भी अच्छा लगता है।
आ, nagpur तो है ही वैसे, मतलब nagpur में कोई भी आता है तो बिल्कुल आ, उसका स्वागत भी बहुत अच्छे से होता है, ये बात तो है। आपने बहुत ही छोटी उम्र से जो है आ, प्रवचन देना शुरू किया है, मुझे लगता है बाबा रमेश, इनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
आ, उनके साथ मैंने बचपन में बहुत समय व्यतीत किया क्योंकि वो ब्रज के एक बहुत अच्छे संतों में से हैं। बचपन में उनके साथ बहुत समय बिताना, आ, उनकी एक ब्रज चौरासी को उसकी परिक्रमा होती है, तो जब मैं छोटी थी तो कई सारी परिक्रमा मैंने की हैं। और उनके साथ साथ भी बहुत सारे ब्रज के ऐसे संत हैं जिनका बचपन से ही मुझ पर आशीर्वाद रहा है। और मेरा ये मानना है बिना संत कृपा के आप आध्यात्म में आगे नहीं बढ़ सकते। तो मेरा ये जो रास्ता है इसमें भी अगर आगे बढ़ने का कोई सबसे बड़ा मेन जो स्तंभ है तो वो संत ही हैं।
बिल्कुल, संत तो ये है ही, हमारी परंपरा ही संतों की है। आपकी गुरु कौन है, अध्यात्म में गुरु कौन है?
मेरे दीक्षा गुरु गौड़िया संप्रदाय से बंगाल से श्री श्री गिरधारी दास बाबा जी महाराज हैं, जो चैतन्य महाप्रभु की परंपरा में आते हैं। और उन, उन्होंने मुझे चार वर्ष की आयु में दीक्षा दे दी थी। तो अभी दो तीन वर्ष पूर्व ही उनका भगवत धाम वास हो गया। वो ब्रज में ही रहते थे, चालीस साल से लगातार बंगाल छोड़ के वो वृंदावन आ गए, वृंदावन से ब्रज में ही उनका निवास रहा।
आप जिस तरह से अध्यात्म की ओर बढ़ी हो तो घर से भी मतलब ऐसे कुछ परंपरा थी या किस तरह से आप इस ओर बढ़ी हो?
घर में भक्ति की परंपरा थी, भागवत कहने की कोई परंपरा नहीं थी, क्योंकि ब्रज है, ब्रज में तो कृष्ण भक्ति एक स्वतः ही होती है घर परिवार में, तो पूरा परिवार पहले से ही भक्ति में था। और मेरे जो गुरुजी हैं ये परंपरागत गुरु है, मतलब परिवार के भी दादा दादी माता पिता सबके ये गुरु रहे थे, तो भक्ति सदा से ही परिवार में रही है।
आप प्रवचन करते हो, भागवत का, भागवतकार हो आप, शादी आपकी हुई है, तो किस तरह से आप ये सब मेल बिठाती हो?
अ, देखो, अगर आपको करने की चाह हो तो आप कुछ भी कर सकते हैं, अगर आपके मन की इच्छा हो कि ये मुझे करना ही है किसी भी हालात में। और फिर उसमें सबसे ज़रूरी ये होती है कि आपका जो परिवार है वो कितना सपोर्टिव है। तो इस मामले में भगवान की बहुत कृपा रही कि उन्होंने हर तरीके से सपोर्ट किया और विवाह के उपरांत भी जो संकीर्तन यात्रा, भागवत यात्रा जो निरंतर चलती आ रही थी, आज भी वो उसी तरीके से निरंतर चल रही है।
आज आप nagpur में हो, क्या बताना चाहोगे?
आ, बस इतना ही कहूँगी कि nagpur के जितने भी भक्त हैं, जितने भी नागरिक हैं, आप सब भक्ति से जुड़े रहिए, भगवान से जुड़े रहिए, क्योंकि धर्म एक ऐसा रास्ता है जो आपको जीवन में एक ठहराव देता है, जो एक स्थिरता देता है। अगर वो आपकी जीवन में अगर नहीं है तो कहीं ना कहीं आप चीज़ों को लेके बहुत जल्दी बिखर जाओगे। आज के यंगस्टर जो, जिनमें सबसे बड़ी परेशानी यही है कि जरा सा लाइफ में, जीवन में कोई ऐसी चीज़, मोमेंट आया, शरीर को अहमियत ना दे करके आत्महत्या कर लेते, सुसाइड कर लेते, तो उसका कारण ये है कि जीवन में धर्म नहीं है। धर्म होते तो उसकी वैल्यू को समझते। तो सबसे मेरा यही कहना, धर्म से जुड़े, खुद जुड़े, अपने बच्चों को, आगे आने वाली जनरेशन को जोड़े, ताकि एक अच्छा भविष्य और एक अच्छा राष्ट्र का निर्माण हो।
आप भागवत के लिए गुप्ता परिवार से आज मतलब यहाँ जुड़े हो, क्या बताना चाहोगे उनके बारे में?
अ, बहुत अच्छा लगा, पूरा परिवार सात दिन से लगातार दिन रात मेहनत करके, परिश्रम करके, श्रद्धा से जुड़ा हुआ है। बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सब जुड़े हुए हैं और मुझे बहुत अच्छा लगा उनके साथ, उनके बीच सात दिन रह करके। उन्होंने बड़े भाव से, बड़े उत्साह के साथ इस कथा को रखा। बहुत पहले से चर्चा चल रही थी, कथा होनी है होनी है, और अंत में ये दिन आए तो बहुत अच्छा। भगवान से ही प्रार्थना, पूरे परिवार के ऊपर आशीर्वाद बना रहे।
धन्यवाद। तो हमारे साथ देवी चित्रलेखा जी थी जो प्रवचनकार है और वो nagpur में दूसरी बार आई है। गुप्ता परिवार जो राम भंडार, जो प्रसिद्ध nagpur शहर का राम भंडार मिठाई का मिष्टान्न है, उनके द्वारा ये जो है राम कथा की जा रही है और वो जो है आज इसका यहाँ पे समापन कर, समापन होने जा रहा है और देवी चित्रलेखा ने बहुत ही अच्छी जानकारी जो है हमारे साथ साझा की है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, INBCN NEWS nagpur।